नमस्कार, Safe India में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। बात करते हैं हम आज ग्रामीण बैंक की। तो सबसे पहले मैं आपको बोलूंगा ना कि ग्रामीण बैंक का पैसा निकालना ही आप बंद कर दीजिए, क्योंकि ये जो नंगा नाच कर रहा है ना ग्रामीण बैंक, मतलब कि क्या बोलूं, पूरा मूड का माँ बहन कर दिया इसने। इसका पैसा जब फंस रहा है तो महीनों लग जा रहा है इसका पैसा वापस आने में, और वो ये सरकारी बैंक है, गवर्नमेंट का अपना खुद का बैंक है, और जब यही दो दो महीना चार चार महीना लगाएगा ग्राहकों का फंसा हुआ पैसा रिटर्न करने में, तो फिर हम सीएसपी वालों को जूता तो खाना ही पड़ेगा और हम पे एफआईआर होगा ही होगा। अरे साहब, अगर जिसका पैसा फंस जाता है ना, वो समझ लीजिए ना कि जो नहीं बोलना चाहिए, जो नहीं सोचना चाहिए हम लोगों के बारे में सोचने और बोलने लगता है, और यहाँ तक बोलता है कि चलिए थाना पे मेरे साथ, नहीं तो मैं जाता हूँ आपके ऊपर जो है एफआईआर करूँगा। आप लोगों से रिक्वेस्ट है, आप लोग ग्रामीण बैंक का पैसा निकालना ही डायरेक्ट बंद कर दीजिए। जब सारे कस्टमर ग्रामीण बैंक में जाएंगे ना, तो फिर उन लोगों को पता चलेगा कि हाँ, सीएसपी वालों का, आईपीएस वालों का पावर क्या होता है। जिसका भी एसबीआई बैंक जो है छः से सात सात दिन के अंदर अंदर जो है पैसा रिफंड कर देता है। अब पैसे निकालते समय जो पैसा फंसता है सर्वर के दिक्कत से, वो लगभग लगभग छः से सात दिन में सौ में से एक ट्रांजैक्शन हो गया जो कुछ दिन ज़्यादा समय लग जाता है, लेकिन बाकी सारे जो है ये एसबीआई वगैरह उसमें आपको पाँच से छः दिन के अंदर पैसे रिफंड कर देते हैं। और ये ग्रामीण बैंक, इसका एगो ट्रांजैक्शन, एगो मतलब फंसा हुआ पैसा हमको बता दीजिए कि दो से तीन दिन में, पाँच दिन में आ गया हो, नहीं आ रहा है। हाँ, पहले आता था, लेकिन इसका आज छः महीने से ऐसा कंडीशन चल रहा है, मतलब कि क्या बताएं आपको, मतलब कुछ बोला ही नहीं जा सकता। जब ग्रामीण बैंक का कस्टमर जब आता है ना हम लोगों के पास पैसा निकालने, तो हम लोगों का धड़कन बढ़ जाता है। और इसलिए बढ़ जाता है ना क्योंकि हमको पता है कि अगर गलती से इसका पैसा सर्वर के कारण अगर मोड होता है, फंसता है, तो वो पैसा जो है ना अपने पॉकेट से देना पड़ेगा। तो आप लोगों से हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है, जब तक ये सिस्टम ठीक नहीं हो जाता है तब तक आप लोग प्लीज और प्लीज आप लोग जो है ग्रामीण बैंक का सर्विस देना ही बंद कर दीजिए, बिल्कुल बंद कर दीजिए सर्विस देना। ये सरकारी बैंक है। और सबसे बड़ी बात आपको बता देना, सरकारी काम तो सब लोग जानते हैं कि बड़ी समय लगता है, लेकिन समय क्यों लगता है? हम लोग विरोध नहीं करते हैं ना, इसीलिए समय लगता है। विरोध कर विरोध करना स्टार्ट कीजिए, देखिए सरकारी काम जितना जल्दी होगा ना, साला प्राइवेट भी उतना जल्दी नहीं होगा। तो आप लोगों से, हम ही लोग हैं, हम ही आप हैं ना कि इस सिस्टम को लागू करवा सकते हैं, विरोध कर सकते हैं। दूसरा अकेला आदमी कोई विरोध नहीं कर सकता। Safe India पे हमेशा मैं इन सारी मुद्दों को उठाता रहता हूं और उठाता रहूंगा।
चाहे सौ गो में से मेरा दुइये गो डिमांड का है ना पूरा हो, लेकिन होना तो मतलब करना तो पड़ेगा। आप लोगों से विनम्र निवेदन है, प्लीज आप लोगों से प्लीज रिक्वेस्ट है, ग्रामीण बैंक का पैसा निकालना बंद कीजिए, नहीं तो आप कस्टमर को डायरेक्ट बोलिए कि जो आप शेर बन जाते हैं ना, मतलब बाघ बन जाते हैं जब आपका पैसा फंस जाता है, तो ये बाघ, ये शेर जी आपसे रिक्वेस्ट है ना कि अगर आपका पैसा फंसता है, मैं आपका पैसा तो निकाल रहा हूं, आपका पैसा अगर फंसेगा सर्वर के दिक्कत से, तो मैं आपको अपना लैपटॉप, अपने कंप्यूटर, अपने मोबाइल में दिखा दूंगा, ये देख लीजिए कि मेरा पैसा, आपका पैसा जो है यहाँ पे फेल हो गया, मेरे पास सक्सेस नहीं हुआ है, मैं आपको पैसा नहीं दूंगा। आप जाके, ये आपका काम है, बैंक जाइए और वहाँ से अपना पैसा निकलवाइए। केवल कस्टमर को भी अगर इस तरह से आप लोग ट्रीट करने लगिएगा ना, तो कस्टमर ही विरोध करके ये सिस्टम चेंज करवा देंगे और सर्विस फास्ट करवा देंगे। तो आप डायरेक्ट कस्टमर से भी ये भी बोल दीजिए कि भाई साहब मैं आपका पैसा तो निकालूंगा, लेकिन एक शर्त है कि अगर पैसा फंस रहा है तो उसका जिम्मेवारी हम नहीं लेंगे, आपका वो जिम्मेदारी है, आपके बैंक का जिम्मेदारी है, आप जाइए उससे कंप्लेन करके अपना पैसा निकलवाइएगा। आपको निकलवाना है तो निकलवाइए, नहीं निकलवाना है मत निकलवाइए, सीधी सी बात करिएगा। Safe India है, एकदम सीधा बात करिएगा, बोल दीजिएगा कि हम Safe India के सब्सक्राइबर हैं और हम आपके साथ हैं। कोई भी, ये बैंक वाले भी है ना, कस्टमर जाता है ना, बोलते हैं कि ये मेरा पैसा वहाँ पे निकाल रहे थे आधार कार्ड से, तो कट गया है मेरा पैसा, और वो बोल रहे हैं कि फंस गया है, आएगा दस दिन में, बीस दिन में आएगा, तो आके फिर निकाल लीजिएगा। तो बैंक वाले जानते हैं क्या बोलते हैं, वो बोलते हैं कि नहीं पैसा आपका वहीं से उठाए, जाके बोलिए कि मेरा पैसा दीजिए। अब बताइए ना, ये कौन सी बात है भाई साहब? तो आप लोग प्लीज़, आप लोगों से रिक्वेस्ट है, जो मैं बोला हूँ प्लीज़ आपसे निवेदन है कीजिए। फिर मिलते हैं हम लोग अगले किसी नेक्स्ट टॉपिक पे, तब तक के लिए नमस्कार।